Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. Last video हमने उपसर्ग से संबंधित किया था, तो आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा। आज हम करेंगे प्रत्यय का टॉपिक, ठीक है। जैसे ही ये सारे टॉपिक जो हैं बिल्कुल complete हो जाएंगे, उसके बाद हम इनके मिक्स करके सभी क्वेश्चन आंसर जैसे आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं इसी तरीके से करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम टॉपिक जो है इनको क्लियर करते जाते हैं। तो प्रत्यय क्या होते हैं? जो शब्दांश किसी मूल धातु के बाद लगकर उसका अर्थ बदल देते हैं, उस शब्द का निर्माण कर देते हैं, तो क्या कहेंगे उन्हें? प्रत्यय कहेंगे। जैसे कि उपसर्ग की हमने बात की तो वो आगे लग रहे थे, इसी तरीके से प्रत्यय जो है वो पीछे लगकर मूल धातु के बाद बाद लगकर उस शब्द का निर्माण करते हैं। एग्जाम्पल में देखें तो जैसे कि पढ़ में आकू प्रत्यय लगा तो पढ़ाकू बन गया, झूल में आ प्रत्यय लगा तो झूला बन गया, मेल में आवट प्रत्यय लगा तो मिलावट बन गया। तो यहाँ हमें इम्पोर्टेंट है कि प्रत्यय जो है वो कितने प्रकार के होते हैं। तो प्रत्यय भी उपसर्ग की तरह संस्कृत के प्रत्यय होते हैं, हिंदी के प्रत्यय होते हैं और विदेशी प्रत्यय भी होते हैं। लेकिन हिंदी के जो प्रत्यय हैं वो एग्जाम में ज्यादा पूछे जाते हैं, जो कि दो टाइप के होते हैं, कृत प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय, ठीक है। कृत प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय। तो जान लीजिए कृत प्रत्यय क्या होता है। कृत प्रत्यय वो प्रत्यय होते हैं जो कि क्रिया के बाद लगते हैं, ठीक है। इसके अलावा तद्धित प्रत्यय वो होते हैं जो क्रिया को छोड़कर संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण आदि में जुड़कर नए शब्द बनाने वाले क्या कहलाते हैं? तद्धित प्रत्यय कहलाते हैं। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं। उपसर्ग और प्रत्यय जो है वो बहुत अच्छे से ही मैंने आपको पहले भी करा दिया है, आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो चलिए क्वेश्चन वन जो है वो पढ़िए। पनीला में प्रत्यय है। पनीला में क्या प्रत्यय है? ला प्रत्यय है, नीला प्रत्यय है, इला प्रत्यय है या इल प्रत्यय है। तो फटाफट से इसमें सोचिए कि इसमें प्रत्यय जो है वह कौन सा होगा। तो देखिए यहाँ पर पनीला में जो प्रत्यय है वो क्या रहेगा? बिल्कुल ऑप्शन सी जो है वह सही है, ईला, ठीक है। तो पनीला में ईला प्रत्यय है। इसी तरीके से रंगीला में भी ईला प्रत्यय होता है, चमकीला में भी ईला प्रत्यय होता है, भड़कीला में भी ईला प्रत्यय होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन टू, सिंधु में कौन सा प्रत्यय लगाने पर सैंधव शब्द निर्मित होगा?
आ, उ, धु या इनमें से कोई नहीं। तो सिंधु जो है, इसमें कौन सा प्रत्यय लगाने पर सैंधव बनेगा? तो सोचिए सही आंसर क्या होगा। तो चलिए बात कर लेते हैं कि सिंधु में कौन सा प्रत्यय लगने पर सैंधव बनेगा। तो बिल्कुल सिंधु में क्या लगेगा? सिंधु में लगेगा आ प्रत्यय, ठीक है? उ और आ मिलकर क्या बन जाएगा? व। तो यहाँ सिंधु में आ प्रत्यय लगकर क्या बना? सैंधव बना। किस शब्द में अप्रत्यय है? पंजा, चलन, निंदनीय या गौरव? तो लास्ट क्वेश्चन जो था, क्वेश्चन नंबर टू, इसी में हमने देखा था अभी कि सिंधु में अप्रत्यय लगकर क्या बना? सैंधव बना। तो इसी तरीके से गुरु में अप्रत्यय लगकर बनता है गौरव, ठीक है? क्योंकि जब हम संधि सीखते हैं तो वहाँ हम देखते हैं कि उ और अ मिलकर क्या बनते हैं? व बनते हैं। तो ठीक है, सिंधु में अप्रत्यय लगाया, सैंधव बना। गुरु में अप्रत्यय लगाया तो क्या बना? गौरव। किस शब्द में एक प्रत्यय नहीं है? तो सबसे पहले जो RBSE की बुक में ही प्रत्यय और उपसर्ग दिए गए हैं तो उनको आप बिल्कुल बहुत अच्छे से याद करिएगा, क्योंकि उनको याद करने से पता चल जाता है कि प्रत्यय कौन सा होगा, ठीक है? जैसे कि क जो है वह भी एक प्रत्यय होता है, ता प्रत्यय होता है, नी प्रत्यय होता है, अन प्रत्यय होता है, एरा प्रत्यय होता है, ठीक है, आहट प्रत्यय होता है। तो इस तरीके से आप उनको याद कर लेंगे तो क्वेश्चन आंसर में आपको यहाँ पर आसानी हो जाएगी। तो किस शब्द में एक प्रत्यय नहीं है? कारुणिक, वैश्विक, सांसारिक और स्वस्तिक। तो देखिए डी जो है वो है स्वस्तिक, ठीक है, स्वास्तिक नहीं होता है, क्या होता है? स्वस्तिक। तो आप सोचिए एक प्रत्यय नहीं है, किसमें नहीं है? तो देखिए इस शब्द में एक प्रत्यय नहीं है, किसमें नहीं है? करुणा में एक प्रत्यय लगा तो क्या बना? कारुणिक। अब यहाँ पर का में का में स्वर की जो वृद्धि है वो क्यों हुई है? क्योंकि एक प्रत्यय लगा है। इसी तरीके से वैश्विक में एक प्रत्यय लगा, विश्व में एक प्रत्यय लगा तो वैश्विक बन गया, संसार में एक प्रत्यय लगा तो यहाँ पर सांसारिक बन गया, ठीक है। तो पहले जो वर्ण है उसमें वृद्धि हो रही है। इसी तरीके से स्वस्तिक, ये देखिए स्वस्तिक है और यहाँ पर मूल शब्द क्या है? स्वस्ति। स्वस्ति में क प्रत्यय है, एक प्रत्यय नहीं है। देखने से लग रहा है कि यहाँ एक प्रत्यय होगा, लेकिन ध्यान रखना है बहुत अच्छे से, मूल शब्द है स्वस्ति और उसमें क प्रत्यय लग रहा है। अब इसके अंदर उपसर्ग भी है और वो क्या है? सु धन अस्ति धन क, क्या बना? स्वस्तिक बना। तो ये क्या होगा? सही आंसर, क्योंकि इसमें क्या है? क प्रत्यय है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन फाइव, शेरनी शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय है नी प्रत्यय, अनी प्रत्यय, कनी प्रत्यय या रनी प्रत्यय। तो जो शेरनी है इस शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय कौन सा होगा? तो बहुत ही आसान है, मूल शब्द क्या है? मूल शब्द है शेर। शेर में अब देखिए क्या लग रहा है? नी प्रत्यय लग रहा है। यदि हम इसमें से अनी को बाहर कर देंगे तो रा के नीचे क्या लग जाएगा? हलंत आधा रा लग जाएगा, जो कि कोई मूल शब्द नहीं बनेगा। शेर जो है वो अपने आप में ही क्या है? एक मूल शब्द है और इसमें नी प्रत्यय लग के बना शेरनी। चचेरा शब्द में प्रयुक्त शब्द है आ प्रत्यय, चेरा प्रत्यय, एरा प्रत्यय या ईरा प्रत्यय। तो यहाँ पर जो प्रत्यय है वो क्या है? चाचा में एरा प्रत्यय लगकर क्या बना? चचेरा बना। तो हमने बात की थी कृत प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय। तो यहाँ चाचा जो है वो क्या है? चाचा जो है वह संज्ञा है। तो सोचिए जब संज्ञा है तो ये कृत प्रत्यय होगा या तद्धित प्रत्यय होगा, ठीक है। तो ये क्या होगा? ये होगा तद्धित प्रत्यय, क्योंकि हमने बिल्कुल शुरुआत में ही पढ़ लिया था कि तद्धित प्रत्यय वो होते हैं जो कि संज्ञा, सर्वनाम या विशेषण इनके साथ जुड़ते हैं, ठीक है। और जो इनके साथ नहीं जुड़ते हैं तो वो क्या होते हैं? कृत प्रत्यय होते हैं, जो कि क्रिया के साथ जुड़ते हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन सेवन, निम्न में से कौन सा शब्द प्रत्यय से युक्त है? धनिक, विकच, अलक और विकास। तो इनमें कौन सा शब्द प्रत्यय से युक्त है? किसमें प्रत्यय लगा हुआ है? तो यहाँ पर जो प्रत्यय लगा हुआ है वो है ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, धनिक। धनिक में प्रत्यय जो है वह लगा हुआ है, धन में एक प्रत्यय लगा हुआ है। इसके अलावा विकच, अलक और विकास, इनमें कोई भी प्रत्यय नहीं है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन एट, निम्नलिखित शब्दों में किस शब्द में प्रत्यय नहीं है? गहराई, नाई, पढ़ाई और लिखाई। तो इनमें किस शब्द में प्रत्यय नहीं है?
तो देखिए यहाँ पर आंसर जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन बी, नाई। नाई क्या है? ये तो खुद ही एक शब्द है, यहाँ कोई भी प्रत्यय नहीं है। इसके अलावा गहराई, पढ़ाई, लिखाई, इन तीनों में ही आई प्रत्यय लगा हुआ है। तो यहाँ पर यह भी आपको जानना जरूरी है कि कृत प्रत्यय कौन सा है इसमें और तद्धित प्रत्यय कौन सा है। तो देखिए कृत प्रत्यय जो है वो क्या है, जो क्रिया के बाद लगेगा। तो पढ़ में आई प्रत्यय लगा, पढ़ क्या है, क्रिया है, तो क्रिया के बाद लगा, तो ये क्या हो गया, कृत प्रत्यय हो गया। लिख क्या है, यह भी क्रिया है, क्रिया के बाद आई लग रहा है, ये क्या है, यह भी कृत प्रत्यय है। गहराई में गहरा क्या है, गहरा तो विशेषण है, इसमें ई प्रत्यय लगा तो क्या बन गया, ये भाववाचक संज्ञा बन गई। तो भाववाचक संज्ञा में हमने क्या देखा था कि यह तद्धित प्रत्यय है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से ऐसे प्रत्यय का चुनाव कीजिए जो लूट के साथ लगाकर उसे संज्ञा शब्द में बदल सकें। ऑप्शन देखिए, एया, वाला, एरा और अक। तो ऐसे प्रत्यय का चुनाव कीजिए जो लूट के साथ लगाकर उसे संज्ञा शब्द में बदल सके। तो लूट के बाद कौन सा प्रत्यय आप लगाएँगे कि वह संज्ञा बन जाएगा। तो सोचिए इसमें से सही आंसर जो है वो आप क्या लगाएँगे। तो यहाँ पर जो आंसर रहेगा लूट में हम लगाएँगे एरा प्रत्यय। ठीक है, एरा प्रत्यय लगाते ही क्या बन जाएगा, ये लुटेरा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन टेन, कौन सा प्रत्यय हरित के साथ लगकर भाववाचक संज्ञा का अर्थ देगा? ता, आई, आलू या इमा। ठीक है, तो ये वो आलू नहीं है जो सब्जी में डाला जाता है, ये क्या है, ये प्रत्यय है आलू, इसमें छोटे ऊ की मात्रा है। तो यहाँ पर देखिए हरित के बाद ऐसा प्रत्यय लगाना है कि वो भाववाचक संज्ञा बन जाए। तो यहाँ पर जो लगेगा वो लगेगा इमा। ठीक है, हरित में इमा प्रत्यय लगकर बनेगा हरितिमा। तो हरितिमा जो है वो क्या है, एक भाववाचक संज्ञा है। ठीक है, हरितिमा क्या है, भाववाचक संज्ञा है। निम्नांकित में इक प्रत्यय से निर्मित शब्द नहीं है। न्यायिक, अधिक, ऐतिहासिक या शैक्षणिक। तो इन इक प्रत्यय से निर्मित शब्द नहीं है। तो सोचिए क्या होगा। तो इक प्रत्यय लगने पर ये तो हमें पता है कि जो पहला वर्ण होगा उसमें वृद्धि हो जाएगी। ठीक है, स्वर में वृद्धि हो जाएगी।
तो बिल्कुल यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि न्याय में एक प्रत्यय लगा क्या बना? न्यायिक बना। इतिहास में एक प्रत्यय लगा ऐतिहासिक बना। शिक्षण में एक प्रत्यय लगा शैक्षणिक बना। लेकिन अधिक जो है वो क्या है? खुद ही एक शब्द है, तो यहाँ पर एक प्रत्यय नहीं है, तो आंसर होगा बी ऑप्शन। मानव शब्द में से प्रत्यय छांटिए, व, नव, अव या अ। तो हमने देखा था पहले सैंधव, गौरव, ठीक है, तो उसमें कौन सा प्रत्यय निकल रहा था? तो बहुत ही आसान है कि जो अ है, आ प्रत्यय निकल रहा है, ठीक है, उ और आ मिलकर क्या बन रहे हैं? व। तो मनु में अ प्रत्यय लग के क्या बना? मानव। तो इस तरीके से 12 क्वेश्चन में आप लोगों का प्रत्यय का कंसेप्ट क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम हिन्दी व्याकरण का नेक्स्ट टॉपिक करेंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.